Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनुपात से संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, यदि ए अनुपात बी बराबर सी अनुपात डी हो तो सिद्ध कीजिए कि दो ए धन तीन बी बटे तीन बी बराबर दो सी धन तीन डी बटे तीन डी होगा। ये हमें सिद्ध करना है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए हमें दिया गया है ए अनुपात बी, इसको लिख सकते हैं ए बटे बी बराबर दिया है सी अनुपात डी, मतलब होता है सी बटे डी। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर दोनों पक्षों में दो बटे तीन का गुणा कर देते हैं, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं दो बटे तीन के रूप में लाना है। देखिए दोनों पक्षों में सिमिलर गुणा भाग या जोड़ना घटाना करने से समीकरण में कोई परिवर्तन नहीं आता। तो देखिए ए बटे बी गुणा दो बटे तीन बराबर सी बटे डी गुणा दो बटे तीन। देखिए दोनों पक्षों में दो बटे तीन का गुणा कर दिए। ठीक है, यहां पर लिखते हैं दो बटे तीन का गुणा, दोनों पक्षों में दो बटे तीन का गुणा करने पर गुणा करते हैं। देखिए ए का गुणा दो से होगा तो यह हो जाएगा दो ए बटे बी का गुणा तीन से होगा तो यह हो जाएगा तीन बी बराबर। देखिए दो का गुणा सी से होगा तो यह हो जाएगा दो सी बराबर तीन का गुणा डी से होगा, यह हो जाएगा तीन डी। ठीक है, अब देखिए आगे दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, इसमें दोनों पक्षों में एक जोड़ते हैं तो यह हो जाएगा दो ए बटे तीन बी धन एक। अब इस पक्ष में भी एक जोड़ना पड़ेगा जब समीकरण में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यहां हो जाएगा दो सी बटे तीन डी धन एक। ठीक है, इतना समझ आ गया। अब आगे देखते हैं। देखिए यहां पर क्या करते हैं, ये एक के बटे कुछ नहीं है तो एक मान लेते हैं, क्योंकि किसी भी संख्या के बटे एक लिखते हैं तो संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता। यहां भी एक लिख देते हैं। अब देखिए ये लगभग परिमेय संख्या के रूप में है तो तीन बी और एक दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा। तो तीन बी और एक दोनों का एलसीएम लेंगे तो तीन बी आएगा। ठीक है, अब देखिए इस तीन बी में तीन बी से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा। उस एक का गुणा इस दो ए से करना पड़ेगा, कितना आएगा दो ए। धन चिन्ह है तो धन का चिन्ह लगाते हैं। अब देखिए तीन बी में एक से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, तीन बी बार जाएगा। ठीक है, और अब जो तीन बी आएगा उसका गुणा इस एक से करना पड़ेगा तो कितना आएगा, तीन बी आएगा।
बराबर तीन डी और एक दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, तीन डी आ जाएगा एलसीएम। ठीक है, क्योंकि किसी भी संख्या के साथ अगर एक का एलसीएम लेते हैं तो वही संख्या आती है। अब देखिए इस तीन डी में इस तीन डी से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, और उस एक का गुणा ये दो सी से करेंगे तो कितना आएगा, दो सी, क्योंकि किसी भी संख्या का एक के साथ गुणा करने पर वही संख्या आती है। यहाँ धन का चिन्ह है तो धन का चिन्ह लगाते हैं। इसके बाद देखिए तीन डी में एक से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, तीन डी बार जाएगा, और ये तीन डी का गुणा फिर एक से करना है। ठीक है, देखिए फिर से समझते हैं, तीन डी में एक से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, तीन डी बार जाएगा, फिर उस तीन डी का गुणा इस एक से करेंगे, कितना आएगा, तीन डी आएगा। ठीक है, तो देखिए हमें क्या सिद्ध करना था, दो ए धन तीन बी बटे तीन बी बराबर दो सी धन तीन डी बटे तीन डी। यहाँ आ गया दो ए धन तीन बी बटे तीन बी बराबर दो सी धन तीन डी बटे तीन डी। यही हमें सिद्ध करना था जो कि सिद्ध हुआ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, यदि ए अनुपात बी बराबर सी अनुपात डी हो तो सिद्ध कीजिए पांच ए धन छह बी बटे पांच ए ऋण छह बी बराबर पांच सी धन छह डी बटे पांच सी ऋण छह डी होगा। ये हमें सिद्ध करना है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए हमारे पास दिया है ए अनुपात बी, इसका मतलब होता है ए बटे बी बराबर सी अनुपात डी, मतलब होता है सी बटे डी। ठीक है, देखिए हमें पांच और छह के रूप में लाना है, तो हम क्या करते हैं, दोनों पक्षों में पांच बटे छह का गुणा कर देते हैं। दोनों पक्षों में सेम गुणा, जोड़ना, घटाना और भाग करना यदि करते हैं तो दोनों पक्षों में कोई परिवर्तन नहीं आता। तो क्या करते हैं, हम दोनों पक्षों में पांच बटे छह का गुणा कर देते हैं। यह हो जाएगा ए बटे बी गुणा पांच बटे छह बराबर दूसरा पक्ष हो जाएगा सी बटे डी गुणा पांच बटे छह। ठीक है, अब इसका गुणा कर देते हैं हम। देखिए ए का गुणा पांच से करेंगे, कितना आ जाएगा पांच ए बटे छह का गुणा बी से करेंगे, कितना आ जाएगा छह बी बराबर पांच का गुणा सी से करेंगे, कितना आ जाएगा पांच सी बटे छह का गुणा डी से करेंगे, कितना आ जाएगा? छह डी। ठीक है, अब देखिए हमने एक नियम समझा था, यदि वह नियम समझना हो तो आप आई बटन में जाके देख सकते हैं। ठीक है, देखिए हमारे पास पांच ए बटे छह बी आ गया है, लेकिन हमें इस पक्ष में लाना क्या है, पांच ए धन छह बी और पांच ए ऋण छह बी। तो देखिए योग भी है और अंतर भी है, तो यहाँ पर योगांतर अनुपात का एक नियम लगेगा। ठीक है, योगांतर अनुपात का नियम क्या होता है, यदि ए बटे बी बराबर सी बटे डी हो, ठीक है, तो क्या होता है नियम, ए ऋण बी, ए धन बी बटे ए ऋण बी बराबर होता है सी धन डी बटे सी ऋण डी। यह योगांतर अनुपात का नियम होता है। ठीक है, इस नियम को आप आई बटन में भी देख सकते हैं और जितने भी नियम होते हैं अनुपात के वो सभी उस आई बटन में जो वीडियो है उसमें समझाए गए हैं। ठीक है, तो देखिए इस नियम से हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम यहाँ पर, देखिए यहाँ पर देखिए पांच ए धन छह बी, पांच ए धन छह बी लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए ए बटे बी को हमने क्या लिखे थे, ए धन बी बटे ए ऋण बी, तो यहां पर भी क्या करते हैं, पांच ए धन छह बी बटे पांच ए ऋण छह बी लिख सकते हैं। ठीक है, ये नियम था हमारा बराबर। दूसरे पक्ष में देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, पांच सी धन छह डी बटे, यहां देखिए क्या लिख सकते हैं, पांच सी ऋण छह डी लिख सकते हैं। ठीक है, यही लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं इसको, पांच ए धन छह बी बटे पांच ए ऋण छह बी बराबर पांच सी धन छह डी बटे पांच सी ऋण छह डी। देखिए इस रूप को, ये रूप हमारा आया था, उस रूप को यहां पर कौन सा नियम लगाए, योगांतर, योगांतरानुपात नियम। ठीक है, इस नियम से क्या हो गया कि पांच ए धन छह बी बटे पांच ए ऋण छह बी बराबर पांच सी धन छह डी बटे पांच सी ऋण छह डी हो गया। यही तो हमें सिद्ध करना था, तो ये हमें प्रूव्ड हुआ। ठीक है, ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।